नमस्कार एवं स्वागत आप सभी मित्रों का एक बार फिर हमारे YouTube channel study point में। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि Forester Practice Set 2, ठीक है, तो ये फॉरेस्टर के लिए है और जितने भी एग्ज़ाम होने हैं आपके पशुपालन से संबंधित, फॉरेस्टर से संबंधित और आपके रेशम विभाग से संबंधित और जितने भी आपके ग्रुप सी के साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन पेपर होते हैं उनमें जनरल साइंस हमेशा पूछी जाती है, ठीक है। तो प्रैक्टिस सेट 2 इसलिए लिखा हुआ है कि क्योंकि हमारा व्हाट्सअप ग्रुप है, वहाँ पर हम इन प्रैक्टिस सेट को वहाँ के जो मेंबर्स हैं उनको देते हैं। तो ये दूसरा वाला प्रैक्टिस सेट था, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें थे, तो मैंने सोचा इसके लिए आपके लिए इसकी वीडियो बनाई जाए। जो लोग हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना जुड़ना चाहते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ जुड़ सकते हैं। हम वहाँ उत्तराखंड की क्विज़, साइंस की क्विज़ और जितने भी आपके जीएस, जीके और जितने भी सीटेट के एग्ज़ाम या यूटेट के एग्ज़ाम होते हैं उनकी सारी क्विज़ का टाइम हमारा फिक्स है और हम उसमें क्विज़ कराते हैं, हिंदी की क्विज़। तो जो जुड़ने के इच्छुक हैं वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के चेक कर सकते हैं वहाँ। और हमारे यूट्यूब चैनल को भी ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो शुरू करते हैं आज के प्रैक्टिस सेट, जिसमें कि 10 से पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन होंगे। तो पहला क्वेश्चन है इसमें मोनाजाइट अयस्क है। मोनाजाइट अयस्क है, जो मोनाजाइट होता है वो किसका अयस्क अयस्क होता है? तो मोनाजाइट होता है इसमें थोरियम का अयस्क, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, स्टेनलेस स्टील बनाने में के लिए लोहे में मिलाया जाता है। जो स्टेनलेस स्टील होता है उसको बनाने के लिए लोहे में क्या मिलाया जाता है, ठीक है। तो स्टेनलेस स्टील को बनाने के लिए आपने देखा होगा स्टेनलेस स्टील ऐसा होता है कि जिसमें आपके खरोंच बहुत कम लगती है, ठीक है। जो बर्तन होते हैं वो काफ़ी चमकीले रहते हैं, काफ़ी टाइम बाद कितनी बार धो लें, कितना पुराना हो जाए तब भी वो चमकीला रहता है। तो वो होता है आपका स्टेनलेस स्टील, जिसके बर्तन आजकल ज़्यादातर हम यूज़ करते हैं। तो उसको लोहे के साथ क्या मिलाया जाता है जिसके साथ वो टिकाऊ होता है? तो उसके साथ मिलाया जाता है क्रोमियम प्लस निकिल, ठीक है, क्रोमियम प्लस निकिल इसके साथ मिलाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चिली साल्ट पीटर का रासायनिक नाम है। चिली साल्ट पीटर आपने कई बार नाम सुना होगा चिली साल्ट पीटर का, तो उसका रासायनिक नाम क्या होता है? तो चिली साल्ट पीटर का रासायनिक नाम होता है आपका सोडियम नाइट्रेट, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से केवल कार्बन से बना हुआ है, ठीक है, सिर्फ प्योर कार्बन से कौन सा बना हुआ होता है? तो इनमें से कौन सा बना हुआ होता है? तो ये बना होता है ऑप्शन ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। ग्रेफीन क्या होता है? शुद्ध कार्बन से बना होता है या केवल कार्बन से बना हुआ होता है। अगला क्वेश्चन, वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त होने वाली गैस है। जो वो आपका वनस्पति तेल होता है उससे आपके वनस्पति घी, जो आपका डालडा होता है, जो आपने मार्केट में जितने भी आपके आपने घी देखे होंगे जिनको हम वनस्पति घी बोलते हैं, या मार्केट का घी जो होता है उसको बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसमें किया जाता है हाइड्रोजन का प्रयोग, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, विरोधी गुणों का का युग्म जो समान विशेषताओं को नियंत्रित करे कहलाता है। जो विरोधी गुणों के जो युग्म होते हैं, यानी कि आप आपने डीएनए में देखा होगा, तो ये क्या होते हैं, विरोधी गुणों के युग्म होते हैं। तो इनमें क्या होते हैं, समान विशेषताओं को नियंत्रित करता है। जो विरोधी होते हैं लेकिन जो समान विशेषताओं वाले को नियंत्रित करता है उसे क्या कहा जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसको कहा जाता है एलिल, ठीक है, इसको हिंदी में कहा जाता है युग्म विकल्पी या इंग्लिश में कहा जाता है एलिल, ठीक है। एलिल काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं एलिल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कंपोजिटी कुल का पौधा है। निम्न में से कंपोजिटी कुल का पौधा है, तो कंपोजिटी कुल का इसमें एक ही पौधा है, वो है आपका सूरजमुखी, ये आता है आपके कंपोजिटी कुल में। अगला क्वेश्चन, हेरिडिटी शब्द का प्रतिपादन किया था। हेरिडिटी शब्द का प्रतिपादन किया था, तो सबसे पहले हेरिडिटी को लाए थे आपके स्पेंसर। हेरिडिटी का तात्पर्य होता है आनुवांशिकता। आनुवांशिक आनुवांशिकता मतलब एक वंश के लक्षण जब एक पीढ़ी के लक्षण दूसरी पीढ़ी के लग में जाते हैं तो उसे कहते हैं हम आनुवांशिकता। यानी कि हमारे माता पिता के लक्षण जब हम में आते हैं तो वो क्या है, हमारा आनुवांशिक है। एक रोग है जिसको हम आनुवांशिकता बोलते हैं, कोई रोग है जिसको हम बोलते हैं ये आनुवांशिक रोग है। आनुवांशिक यानी हमारे माता पिता से वो हम में आ जाता है, तो वो काला कहा जाता है हेरिडिटी। तो इसको सबसे पहले कहा था स्पेंसर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवधारी के आनुवांशिक संगठन को कहा जाता है। जीवधारी के आनुवांशिक संगठन को कहा जाता है। इससे पहले जो वीडियो आई थी उसमें मैंने आपको बताया था कि जीनोटाइप क्या होता है और फिनोटाइप क्या होता है, ठीक है। तो जीनोटाइप जो आपका जीनों का टाइप होता है, अलग अलग प्रकार के, हर व्यक्ति में अलग प्रकार के जीन होते हैं। कोई बाल का जीन होता है, किसी के सफ़ेद बाल होते हैं, किसी के काले बाल होते हैं, हर प्रकार का जीन क्या होता है, अलग होता है। तो उसका क्या होता है, जीनोटाइप अलग होता है, तो उसी को कहा जाता है आपका जीनोटाइप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्त्रियों में कौन सा हार्मोन स्टेरॉइड नहीं है? स्त्रियों में कौन सा हार्मोन स्टेरॉइड नहीं होता है? तो स्टेरॉइड नहीं होता इसमें रिलैक्सिन नाम का एक हार्मोन जो लड़कियों में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेहूं का सलतकंड रोग किसके कारण होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सलतकंड रोग गेहूं का जो होता है वो किसके कारण होता है? वो होता है आपके कवक के कारण। और कवक का नाम क्या है? ऑस्टिलिगो ट्रिटिसी, ठीक है। ऑस्टिलिगो ट्रिटिसी एक कवक है जिसके कारण गेहूं में क्या होता है, सलतकर्ण रोग पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, सुपारी का खाने योग्य भाग होता है। सुपारी का खाने योग्य भाग होता है, तो सुपारी का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? तो ये होता है आपका भ्रूण पोष। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर पेपर में ये पूछे जाते हैं कि खाने योग्य भाग, एक दो क्वेश्चन इसमें से पूछे जाते हैं। तो सुपारी आपने देखा होगा, सुपारी क्या होती है, जिसको हम फोड़ के खाते हैं, पूजा में भी यूज़ करते हैं, मुंह में रखते हैं हम, ठीक है। तो उसका कौन सा भाग वो होता है, काफ़ी मजबूत होती है सुपारी, पत्थर से तोड़नी पड़ती है, तो वो होता है आपका उसका भ्रूणपोष, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानी खेत रोग किसके कारण होता है? जो आपने देखा होगा मुर्गियों में सबसे ज़्यादा रानी खेत की बीमारी पाई जाती है। काफ़ी टाइम पहले बहुत खतरनाक बीमारी ये आई थी और इससे कई मुर्गियां मर गई थी। अभी भी आती हैं कई जगह जहाँ पर बड़े बड़े आपके पोल्ट्री फार्म रहते हैं वहाँ पे। तो ये किस कारण होते हैं? तो ये होती है विषाणुओं के कारण, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय आम शोध संस्थान C M R I central mango research institute स्थित है। तो ये है आपके लखनऊ में स्थित है केंद्रीय आम शोध संस्थान। अगला क्वेश्चन है, मेनिनजाइटिस रोग किसको प्रभावित करता है? एक मेनिनजाइटिस रोग होता है वो किसको प्रभावित, यानी कि कहाँ होता है ये रोग? तो ये होता है आपके मस्तिष्क में, मस्तिष्क में होता है आपका मेनिनजाइटिस रोग, ठीक है। तो ये थे हमारे पंद्रह क्वेश्चन। हमारा चैनल स्टडी POINT, इसका ये लिंक है, आप यहाँ पर जाइए, यूट्यूब चैनल को देखिए, उसको सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और यहाँ पे बहुत सारे प्लेलिस्ट बनी हुई हैं, उत्तराखंड की अलग, सीटेट यूटेट की अलग, आपके फॉरेस्टर की अलग, तो आप इनको देख सकते हैं और काफ़ी नॉलेज आपको यहाँ से हो सकते हैं। आगे भी हमारे साथ बने रहिए, हम आपके सामने प्रैक्टिस सेट लेकर के आते रहेंगे इनके। धन्यवाद।